जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हम लोग पाठ एक, पाठ दो और पाठ तीन का प्रश्नोत्तर हम लोग कर लिया था और अब बारी है पाठ चार का, जो है भारत में राष्ट्रवाद। हम लोग भारत में रहते हैं और ये हमारा चैप्टर भी भारत में राष्ट्रवाद है और आज हम लोग इसी का प्रश्नोत्तर करेंगे, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। जैसा कि आप लोग अब देख लीजिए, यह है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसमें आप लोगों को पहला कहता है कि गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष की थी, तो इसका उत्तर देख लीजिए घ हो जाएगा 1916 में। और दूसरा देखिए कहता है कि तीन कठिया प्रणाली किस पर लागू हुआ था, किन पर लागू हुआ था, तो ये उद्योगपतियों पर, इसका उत्तर हो जाएगा। और तीसरा देखिए कहता है कि गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी, तो लाला लाजपत राय, ये आप लोगों को देख लेना है। और चौथा देखिए कहता है कि लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था, तो 1916 में हुआ था, तो ये आप लोगों को देख लेना है। हालांकि मैं तो इस वीडियो का जितना भी प्रश्नोत्तर है, जैसे कि अति लघु, लघु उत्तरीय एवं दीर्घ उत्तरीय, सभी प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो में आप लोगों को मिल जाएंगे, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देख लीजिए हमारा चौथा तक हो चुका है। पांचवा देखिए कहता है कि रॉलेट कानून किस उद्देश्य से बनाया गया था, तो इसका उत्तर घ हो जाएगा क्रांतिकारियों गतिविधियों पर अंकुश लगाने के लिए। हमारा पांचवा नंबर क्वेश्चन भी बहुत आसानी से हो चुका है और इस वीडियो को जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि हमारा हिस्ट्री पूरा चैप्टर मैंने करा रखा है। लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, हालांकि आप लोग एक लिस्ट, एक प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लीजिएगा। हम लोग ज्योग्राफी, हिस्ट्री, सिविक्स, केमिस्ट्री सभी मतलब जितने भी सब्जेक्ट हैं bharti bhawan के और साथ में एनसीईआरटी दोनों के हम लोग इस वीडियो मतलब दोनों के प्रश्नोत्तर हम लोग हर वीडियो में कराते हैं, इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किए हैं आप लोग पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हमारा छठा नंबर क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार ने किस समिति का गठन किया था, तो इसका उत्तर आप लोग देख लीजिए क हो जाएगा। सातवां देखिए कहता है कि हिंद स्वराज नामक पुस्तक किसने लिखी, तो महात्मा गांधी, ये भी आप लोगों को देख लेना है। और देख लीजिए आठवां नंबर क्वेश्चन कहता है कि तुर्की में, तुर्की में खलीफा का पद किस वर्ष समाप्त कर दिया गया था, तो इसका उत्तर ग हो जाएगा 1924 ईस्वी में। नौवां नंबर आप लोग देख सकते हैं कहता है कि चौरी चौरा वर्तमान भारत के किस राज्य में स्थित है, तो इसका उत्तर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में। अब आप लोगों को देखना है स्वराज दल के अध्यक्ष कौन थे, तो इसका उत्तर हो जाएगा चितरंजन दास। आप लोग देख लीजिए ग्यारह भी हो दस क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो चुका है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कहता है कि कांग्रेस ने किस तिथि को पूर्ण स्वतंत्र दिवस मनाया, तो इसका उत्तर हो जाएगा 26 जनवरी 1930 को। हमारा बारहवां नंबर क्वेश्चन कहता है कि 1932 में पूना समझौता किसके बीच हुआ था, गांधी जी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच। अंबेडकर जी को कहा जाता है संविधान का निर्माता। हमारा तेरहवां नंबर क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं कि किस किसान आंदोलन के दौरान वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी, तो इसका उत्तर हो जाएगा बारदोली।
हमारा हो चुका है तेरह नंबर क्वेश्चन कंप्लीट। चौदह नंबर क्वेश्चन कहता है कि अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था? तो 1936 में। हमारा पंद्रह नंबर क्वेश्चन कहता है कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा 1906 ईस्वी में। हमारा सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है कि हिंदू महासभा के संस्थापक कौन थे? तो इसका हो जाएगा मदन मोहन मालवीय। हमारा सोलह नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है और साथ ही साथ हमारा वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी कंप्लीट हो चुका है। और अब है बारी हमारे जो रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, जो क्वेश्चन है इसको कंप्लीट करने की। तो पहला देख लीजिए कि न्यायाधीश सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता ने सरकार ने डॉट डॉट का गठन किया। तो इसका उत्तर आप लोग देख लीजिए, राजद्रोह समिति, सेडिशन समिति, कमेटी। तो ये आप लोगों को देख लेना है, कमेटी है सेडिशन कमेटी, ये भी आप लोगों को याद करना है यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक। और अब हम लोग दूसरा देख लीजिए, कहता है कि पराजित तुर्की के साथ रिक्त स्थान है कि संधि हुई, तो सेवर्स की संधि हुई थी। हमारा दूसरा भी कंप्लीट हो चुका है। तीसरा कहता है कि खिलाफत समिति का गठन किसने किया था? तो इसका अलूब धुओं हो जाएगा, हमारा अली बंधुओं हो जाएगा, बंधुओं, यहाँ पर बंधुओं हो जाएगा। और हमारा देख लीजिए चौथा नंबर क्वेश्चन कहता है कि असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव नागपुर कांग्रेस अधिवेशन में स्वीकार किया गया। हमारा तीसरा नम, चौथा नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। पांचवा नंबर क्वेश्चन कहता है कि लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में ए I T you see की स्थापना 1920 में हुई। हमारा पांचवा नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, कहता है कि पांचवा भी तो कंप्लीट हो चुका था। छठा नंबर देख लीजिए कि टाना भगत आंदोलन के नेतृत्व ने प्रदान किया, तो जतरा भगत आप लोगों को देख लेना है, ये हो जाएगा। हमारा सातवां नंबर क्वेश्चन कहता है कि रिक्त स्थान है कि घटना के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया, तो ये हो जाएगा चौरी चौरा। हालांकि ये अच्छे से आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा होगा, चौरी चौरा होता है, चौरी चौरा। हमारा दूसरा देख लीजिए क्या कहता है, दूसरा कहता है हमारा कि आठवां नंबर क्वेश्चन की वर्ष 1930 में सूर्य सेन और उसके साथियों ने पर अधिकार के एक अस्थायी सरकार की स्थापना की, तो इसका हो जाएगा वर्ष 1930 हो जाएगा। हमारा देख लीजिए नौवां नंबर क्वेश्चन कहता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो ये आप लोगों को देख लेना है कि व्योमेश चंद्र बनर्जी हो जाएंगे। हमारा दसवां नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, कहता है कि रंपा विद्रोह 1916 में हुआ था, आंध्र प्रदेश में हुआ था। हमारा दसवां नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। हालांकि अभी रिक्त स्थान ही हुए हैं, अभी तो आप लोगों को यहाँ देख लीजिए ये भी करना है। उसके बाद फिर हमारा अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो है उसको भी आप लोगों को देखना है, लघु उत्तरीय प्रश्न को भी देखना है और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को भी देखना है। अब आप लोगों को लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए। लास्ट क्वेश्चन कहता है वर्ष रिक्त स्थान में, रिक्त स्थान के बाद हो जाएगा कौन विद्रोह हुआ था। तो इसका उत्तर आप लोग देख लीजिए कि ग्यारहवां का उड़ीसा हो जाएगा, मात्र उड़ीसा दिया हुआ है क्वेश्चन आंसर में, उसके बाद कुछ नहीं दिया हुआ है। आप लोग देख सकते हैं, अगर आप लोगों को विश्वास नहीं है तो ये देखिए उड़ीसा ग्यारहवां का दिया हुआ है, उसके बाद कुछ नहीं दिया है। तो ये देख सकते हैं। अब है हमारा चौ तीसरा नंबर क्वेश्चन जो कहता है कि सही गलत का चयन करना है। तो इसका उत्तर आप लोग देख लीजिए, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये सभी जो है होम रूल, होम रूल आंदोलन एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने चलाया, सही था। भारतीय सम, स्वाधीनता समिति की स्थापना लाला हरदयाल ने फ्रांस में की, ये गलत है। तिलक तिलक स्वराज फंड की स्थापना सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान की गई, ये भी गलत है। अल्लूरी सीताराम ने राजू ने गुल गुरिल्ला युद्ध गोरिल्ला युद्ध किया, ये सही है। और चौथा पांचवा देखिए कहता है कि गया कांग्रेस अधिवेशन में परिवर्तनवादी पराजित हुई, तो ये सही हो जाएगा। अब आप लोगों को देख लेना है कि उपयुक्त सारणी के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर देना है। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। दूसरा कहता है कि खलीफा के समर्थक में अली बंधुओं ने कौन सा आंदोलन चलाया? तो इसका उत्तर हो जाएगा खिलाफत आंदोलन। तीसरा कहता है कि किस घटना के विरुद्ध में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया? तो इसका उत्तर आप लोग देख लीजिए कि उत्तर हो जाएगा चौरी चौरा। और चौथा देखिए कहता है कि पूर्ण स्वराज की मांग किसने और कब की? तो पूर्ण स्वराज की मांग जवाहरलाल नेहरू ने की थी और उन्नीस सौ उनतीस में की थी। पांचवा नंबर क्वेश्चन कहता है कि बारदोली सत्याग्रह को किसने नेतृत्व प्रदान किया था, यह आंदोलन कब आरंभ हुआ था? तो इसका उत्तर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल 1926 में। हमारा चौथा नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, चौथा नंबर तक। अब पांचवा नंबर में देख लीजिए कहता है कि कॉलम अ से कॉलम ब में मिलान करना है, तो ये तो आप लोग कर ही लीजिएगा, एक बार देख लीजिए और स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप लोग याद भी जरूर कर लीजिएगा। और हाँ, इस वीडियो में यहीं तक, अगले वीडियो में आप लोगों को लघु उत्तरीय एवं अति लघु एवं दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। हालांकि आप लोग एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि मैं उसमें वीडियो अपलोड कर दिया हूँ अति लघु का, लघु उत्तरीय एवं दीर्घ उत्तरीय। और आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। और अगली वीडियो में आप लोगों को पार्ट पाँच का जितना भी क्वेश्चन है ये जो चैप्टर है अर्थव्यवस्था और आजीविका औद्योगिकरण का युग, इसका पूरा चैप्टर का हम लोग question answer एक ही वीडियो में करेंगे, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आशा।